Hello student, welcome to Equator Academy Dehradun. और हम इस वीडियो के थ्रू बात करेंगे एक और टॉपिक की जो आपके मेंस के और कुछ उसमें से क्वेश्चन हो सकता है या फैक्ट्स जो हो सकते हैं वो आपके प्रीलिम्स में आ जाए। तो ये आपका क्या है, Quad के बारे में हम लोग बात करेंगे इस वीडियो के थ्रू, यानी कि इसका जो नाम है Quadrilateral Security Dialogue. ठीक है, अब ये टॉपिक है जो <clears throat> है वो आपके किस पेपर में आ सकता है। तो अगर हम UKPSC मेंस की बात करें तो जो आपका general Studies का पेपर सेकंड है जिसमें लिखा हुआ है इंटरनेशनल रिलेशंस, इस पेपर में इस टॉपिक से आपके क्वेश्चंस बनने की पॉसिबिलिटी है। और अगर आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो फिर से आपका general Studies पेपर सेकंड जहां पे लिखा हुआ है इंटरनेशनल रिलेशन, वहां पर इस टॉपिक से क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। अब इस किस टॉपिक की बात करें तो Quadrilateral Security Dialogue या QSD commonly known as Quad. ठीक है, ये आप पहला पॉइंट लिखेंगे कि इसका जो कॉमन नेम है एक आपका Quad दे रखा है। It is a strategic security dialogue between Australia, India, Japan and America, और you can say USA. तो यहाँ पे वर्ड पे ध्यान देना, ये शुरू में जो बना है इनिशियली जो इसका बेस है बनने का Quad का, वो क्या है आपका स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी आपका जो है वो इसका एक कह सकते हो बेस है आपका, एक तरीके के आप कह सकते हो कि आर्मी ग्रुप है एक तरीके का स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी है। ठीक है, अब कुछ इसकी अगर बात करें इनिशियल स्टेजेस में, the dialogue was initiated in 2007 by Japanese PM Shinzo Abe with support of Australian PM John Howard and Indian PM Manmohan Singh and US Vice President Dick Cheney. ठीक है, अब देखो यहाँ पर ये फैक्ट जो है थोड़ा शॉर्ट करके प्रिसाइज करके आप लिख सकते हो इसको, लेकिन ये फैक्ट से अगर मैं क्वेश्चन बनाना चाहूँ प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो क्वेश्चन ये बन सकता है कि जब ये डायलॉग इनिशिएट हुआ था तो इसमें से कौन नहीं था। तो देखें Shinzo Abe हो गए, Australia के पीएम हो गए, इंडियन पीएम हो गए, जापानीज पीएम हो गए, लेकिन यूएस की तरफ से जो इनिशिएट किया गया था not by the president, that was initiated by the vice president. ये क्वेश्चन को ट्विस्ट करके प्रीलिम्स में दे सकते हैं। ठीक है, रही बात मेंस की, तो उसमें फिर आप लोग ये शॉर्ट प्रिसाइज करके थोड़ा सा इसी पॉइंट को आप ब्रीफली डिस्क्राइब करेंगे। Got it? Now come to the next point. The dialogue was parallel by joint military exercise. तभी मैंने बोला कि ये स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी यानी कि मिलिट्री का एक तरीके का ग्रुप था, joint military exercise of an unprecedented scale title exercise Malabar. ठीक है, आप लोग प्रीलिम्स के लिए अपना पढ़ते हैं मालाबार जो है कहाँ पर इस साल हुआ या कितनी कंट्री ने उसमें पार्टिसिपेट किया, तो यहाँ से आपको उसका आंसर मिल जाता है। ड्यूरिंग 2017 ASEAN Summit, क्योंकि क्या हुआ 2007 के बाद से 2017 के बीच में थोड़ा सा इस ग्रुप में कह सकते हो कि इनएक्टिविटी आ गई थी, जो इनके चारों पार्टनर्स थे, कंट्रीज थी, वो इतना इनिशिएट नहीं कर रहे थे। But then again in 2017 we got the chance ASEAN Summit in Manila, जब ASEAN Summit Manila में होता, ऑल फोर फॉर्मर मेंबर्स जो अभी Shinzo Abe हो गए, आपके पीएम जो आपके हो गए Australia के, इंडियन पीएम हमारे मोदी जी हो गए, यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हो गए। इस बार यूएस प्रेसिडेंट का इनिशिएटिव था, agreed to revive the quadrilateral alliance in order to counter, जो अब मेन ऑब्जेक्टिव है जो आपको लिखना होता है मेंस में, टू काउंटर चाइना मिलिट्री या militarily and diplomatic in the Indo Pacific region, particularly in the South China Sea. अब इसको मैप के थ्रू समझते हैं क्योंकि इसी को आपको थोड़ा सा ऑर्डर बना के लिखना होता है। ये जो आपका क्या है यहाँ का, ये पूरा क्या है आपका पैसिफिक ओशन है, ठीक है, और जो साउथ चाइना सी है वो आपका इधर पे हो गया। अब क्या हो रहा है कि चाइना जो है, अरे सॉरी, ये आपका क्या हो गया, पैसिफिक ओशन हो गया, ठीक है, ये तो आपका अटलांटिक ओशन था, ये पैसिफिक ओशन हो गया, यहाँ पर ये क्या हो गया, साउथ चाइना सी हो गया। अब लगातार चाइना जो है इस पूरे इस पूरे एरिया में अपनी डोमिनेंसी को क्या करता जा रहा है, इंक्रीज करता जा रहा है, ठीक है। तो इस डोमिनेंसी को इंक्रीज करना का क्या हो सकता है नेगेटिव इम्पैक्ट, जो भी यहाँ पर आपका ट्रेडिंग होगा, एक्सपोर्ट इंपोर्ट, शिप्स का मूवमेंट होगा, अगर चाइना पूरी तरीके से यहाँ पे क्या हो जाता है आपका डोमिनेंट हो जाता है, तो हम India हो गए, Australia हो गए, Japan और यूएस हो गए, हम सबको यहाँ बहुत बड़ी जो है ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बड़ी क्या होने वाली है, परेशानी होने वाली है, ठीक है। तो इस चैलेंज को तोड़ने के लिए चाइना की इस डिप्लोमेटिक और इस साउथ चाइना सी और जो मैंने बोला पैसिफिक ओशन, जो इंडो पैसिफिक ओशन है, इसको तोड़ने के लिए जो पूरे रास्ता है, ये ग्रुप जो है दोबारा क्या हुआ आपका रिएक्टिवेट हो। क्योंकि देखो आने वाले टाइम पे जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते आ रहे हैं, there should be a healthy trade between all over the world, ये नहीं कि चाइना की डोमिनेंसी हो। और साथ ही साथ ये भी बहुत ज़रूरी है कि जैसे India अगर Australia Australia के साथ ट्रेड करना चाह रहा है तो बीच में कोई ऐसा हर्डल ना हो। India अपना सामान Japan को भेजना चाह रहा है, India अपना सामान अमेरिका को भेजना चाह रहा है, तो इस रूट के थ्रू आराम से जा सके। लेकिन अगर चाइना की डोमिनेंसी स्टैब्लिश हुई तो हमारे लिए, हम चारों के लिए, अगर जो इस Quad ग्रुप में है, बहुत बड़ी इकोनॉमिकली बहुत परेशानी होगी और आगे चल के हो सकता है कि मिलिट्री या सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमें परेशानी शुरू हो जाए। Then in a joint statement in March 2021, the spirit of Quad, the Quad member described as a shared vision for a free and open Indo-Pacific. यहाँ पे देखो free and open Indo-Pacific ocean का मीन्स ये है कि चाइना ऐसा नहीं कि हर शिप्स पे जाते हुए या किसी भी ट्रेड, जैसे अभी हमने हाल में साउथ एशियन कंट्री के साथ जो आपकी क्या है, जैसे कि म्यांमार हो गया, लाओस हो गया, इंडोनेशिया हो गया, बैंकॉक हो गया, उनके साथ कुछ हम ट्रीटी साइन करने की कोशिश कर रहे थे।
तो उसमें चाइना बीच में आ गया कि आप हमारे यहाँ के इंटरनल मैटर्स पे दखल दे रहे हैं। तो that is not a way to treat other countries, ठीक है। चाइना तो फिर एक तरीके की डोमिनेंसी कर रहा है। तो ये चीज़ें आप लोग उसमें लिखेंगे, ये जो आपके जॉइंट स्टेटमेंट है इन सबको आप वहां पर करेंगे, इससे बहुत कुछ आपको पता चलता है। Rule based maritime order in the East and South China Sea, कि भाई रूल्स पे चलेंगे, ये नहीं कि चाइना की डोमिनेंसी हो गई तो उस पर चलेंगे। देन ये भी पॉइंट आप लिख सकते हैं, Brazil, Israel, New Zealand and South Korea and Vietnam were invited to Quad plus meeting to discuss their response, क्योंकि उनका भी यहाँ पर मैटर बहुत करता है, ब्राजील का भी यहाँ पे बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत मैटर करता है, साउथ कोरिया गया, वियतनाम हो गया, ठीक। तो इस तरीके से आप ये Quad का चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो ये क्वेश्चन किसी भी तरीके से घुमा के आपके एग्जाम में आ सकता है।